हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Saurabh. आज की इस वीडियो में हम दीपावली और अन्य त्योहारों पर पहने जाने वाले कुछ ट्रेडिशनल ड्रेस के बारे में बात करेंगे। दीपावली के इस पावन मौके पर इन ट्रेडिशनल ड्रेस को पहनकर आप अपने स्टाइल और लुक को बदल सकते हैं। आमतौर पर त्योहारों पर अच्छा लुक देने वाले एथनिक आउटफिट पहने जाते हैं और इनके साथ मैच करती हैं ट्रेडिशनल ज्वेलरी और फुटवियर का भी हम प्रयोग करते हैं। हालांकि दिवाली के मौके पर लगातार कई त्यौहार पड़ने की वजह से कुछ लोग एथनिक पहनावे को लेकर उलझन में पड़ जाते हैं और ऐसे ही लोगों की उलझन दूर करने के लिए हम आज कुछ सुझाव लेकर आए हैं। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। त्यौहार नंबर वन, धनतेरस। दीपावली के आसपास पड़ने वाले त्योहारों में सबसे पहला त्योहार धनतेरस है, जिसे धन्वंतरी की पूजा आराधना करने का दिन माना जाता है। इस दिन लाल रंग के कपड़े पहनना शुभ माना जाता है। धनतेरस के इस मौके पर महिलाएं लाल रंग की सिल्की साड़ी या डिजाइनर सूट को हेवी इयरिंग के साथ पहन सकती हैं। इसके साथ मेकअप को सटल और बालों को स्ट्रेट भी आप रख सकती हैं। धनतेरस के इस मौके पर पुरुष लाल रंग का सिल्की कुर्ता सेट या धोती पहन सकते हैं। त्योहार नंबर टू, छोटी दीपावली। छोटी दीपावली को नरक चौदस भी कहते हैं, क्योंकि इस दिन मां काली ने नरकासुर का वध किया था। इसी कारण इस दिन पारंपरिक तौर पर काले रंग के कपड़े पहनना शुभ माना जाता है। छोटी दीपावली के दिन महिलाएं काले रंग का कोई डिजाइनर सलवार कुर्ती या kurti with palazzo oxidise jewellery के साथ पहन सकती हैं। इसके अलावा मेकअप को सटल रखें और बालों का भी आप जूड़ा बना सकती हैं। छोटी दीपावली के दिन पुरुष प्रिंटेड कुर्ता पजामा या काले रंग का पठानी सूट पहन सकते हैं। त्योहार नंबर थ्री, बड़ी दीपावली। दीपावली भारत के सबसे बड़े त्योहारों में से एक है, इसीलिए इस दिन आपका लिबास भी एकदम खास होना चाहिए। दीपावली के दिन को महिलाएं यादगार बनाने के लिए गहरे रंग के सुंदर और डिजाइनर लहंगा चोली या साड़ी पहन सकती हैं और मेकअप में स्मोकी आई और रेड लिपस्टिक का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। महिलाएं इस दिन ट्रेडिशनल ज्वेलरी भी पहन सकती हैं। दीपावली के दिन पुरुष हल्के रंग का कुर्ता पजामा या कुर्ता चूड़ीदार के साथ गहरे रंग के नेहरू जैकेट पहन सकते हैं। त्योहार नंबर फोर, गोवर्धन पूजा। दीपावली के एक दिन बाद गोवर्धन की पूजा की जाती है और इस दिन हल्के रंग के आउटफिट का चयन बेहतर हो सकता है। गोवर्धन के दिन महिलाएं अपने मनपसंद हल्के रंग का शरारा सेट आउटफिट पहन सकती हैं। इसके साथ मैचिंग झुमके और डार्क शेड की लिपस्टिक लगा सकती हैं। गोवर्धन पूजा वाले दिन पुरुष कूल लुक को अपनाते हुए नीले या सी ग्रीन रंग के कुर्ता सेट पहन सकते हैं। त्योहार नंबर फाइव, भाई दूज। रक्षाबंधन की भांति यह भाइयों और बहनों का त्योहार है, इसीलिए इस दिन आपका आउटफिट परफेक्ट लुक वाला होना चाहिए। भाई दूज के दिन महिलाएं अपने पसंदीदा रंग के गाउन के साथ कंस्टेंट में श्रग टीम अप करके पहन सकती हैं। मेकअप को आप सटल और बालों को आप स्ट्रेट रख सकती हैं। भाई दूज के दिन पुरुष रिच फैब्रिक की पैंट शर्ट या सिल्की पेस्टल शेड में कुर्ता पजामा और ऊपर के मैच करते हुए फ्लोरल जैकेट पहन सकते हैं। सो गाइज, ये थे दीपावली और अन्य त्योहारों पर पहने जाने वाले ट्रेडिशनल ड्रेस। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक और अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। जय हिंद, जय भारत।